गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे UP BOARD के क्लास 10 और 12 के पेपर के बारे में कि हमें पेपर कैसे देना है और उसमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी है ताकि हमारा जो भी नंबर है पेपर का वो ना कटे। तो यहाँ पे आप देखिएगा, सबसे पहले मेरे चैनल का नाम देख लीजिए आप, my YouTube channel name E R M D Imran sir. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन फ़ोन में पहुंच जाएगा। आपको बार-बार मेरा जो भी चैनल है उसको सर्च नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देखेंगे UP BOARD क्लास 10 और 12 पास करने का ट्रिक, यही मेरा आज का वीडियो है। सबसे पहला जो ट्रिक है वो देखिए, कोई भी प्रश्न ना छोड़े। मतलब एग्ज़ाम में जब आप बैठोगे, 10 का हो या 12 का जो भी पेपर हो, उसमें कोई भी प्रश्न को आपको छोड़ के नहीं आना है, क्योंकि जैसे एक निगेटिव मार्किंग होती है तैयारी के एग्ज़ाम में, वैसे ही सेम समझ लो कि ये UP BOARD क्लास 10 और 12 में होता है। कि इसमें अगर आप कोई प्रश्न छोड़ के आ जाएंगे तो उसको एक निगेटिव मार्किंग की तरह मान के चलिए। तो इसलिए हमें ये गलती नहीं करनी है, हमें छोड़ के एक भी प्रश्न को नहीं आना है, भले वो आए चाहे ना आए। दूसरा आप देखिएगा, पहला आपने देख लिया कि कोई भी प्रश्न को नहीं छोड़ना है। दूसरा आप देखेंगे कोई भी एक, कोई भी प्रश्न एक जैसा ना करें। मतलब कोई एग्ज़ाम, कोई क्वेश्चन है जिसका आंसर मतलब लिख दिए सेम वैसे ही किसी और प्रश्न का आंसर लिख दिया, ऐसा आपको गलती नहीं करनी है, क्योंकि इसका बहुत मतलब बुरा असर पड़ता है हमारे जो भी नंबर होते हैं उसके ऊपर। इसलिए इसका ये वाली सावधानी हमको बरतनी है। तीसरा आप देखेंगे जो प्रश्न याद है उसे हाईलाइट करें। मतलब जो भी प्रश्न आपको एग्जैक्ट तरीके से आते हैं, उसके कंटेंट अच्छे तरीके से आते हैं, तो उसको अच्छे तरीके से बेहतरीन तरीके से हेडिंग बना बना के ऐसे करके पूरा अच्छे से लिख के आना। उसके बाद फोर्थ नंबर है, किसी भी प्रश्न में काट पीट ना करें। मतलब आप लिखते टाइम अगर आपको कोई मिस्टेक हो जाता है तो उसमें आपको गलतियां नहीं करनी है। उस, उसका भी जो भी गलतियां करते हो उसका भी बहुत बुरा असर पड़ता है हमारे कॉपी पे या नंबर पे। तो इसीलिए अगर मान लो कि आप लिख रहे हैं विद्यालय और विद्यालय हो गया, ऐसे कुछ करके अगर गलती हो गई तो उसको ब्रैकेट में कर देंगे, उसको ब्रैकेट में कर देंगे, ठीक है। उसके बाद जो उसका सही वाला है उसके बगल में लिख देंगे ताकि जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक कर रहा है वो समझ जाए कि नहीं ये गलती था। अगर उसको आप तुरंत कट कर देंगे तो बहुत मतलब जो कॉपी होती है उसकी जो भी लिखने का तरीका वगैरह जो उसमें मेंशन किया रहता है तो बहुत बुरा लगने लग जाता है वो। इसलिए हमको ये चीज़ इसमें नहीं करनी है। पाँच नंबर है, पेपर कॉपी में रफ कार्य न करें। मतलब सबसे पहले आप ये देखो कि कितनी प्रश्न आपको आ रहे हैं, उसको सबसे पहले करने की कोशिश कीजिए। पूरे कॉपी में देखिए कि नहीं कितना में मेरा हो जाएगा, कितना आंसर कहाँ तक हम लिख लेंगे। उसके बाद वो जो रफ़ वाली सिस्टम होगी, रफ़ कार्य करने का, उसको करिएगा।
उसके लिए आप कापी भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले चीज़ होती है कि उसको भरिए पहले, कहाँ तक आ जा रहा है, कितने पेज में हो, तो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कितना आपको आंसर याद है, कहाँ तक भर सकते हैं आप। तो ये चीज़ करिएगा, मतलब स्टार्टिंग में ही तुरंत रफ कार्य करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इससे आप ही का नुकसान होगा। उसके बाद छः नंबर है, कापी में बीच में कोई भी पेज खाली ना छोड़ें। आपको बीच में ये नहीं कि कोई प्रश्न का अभी लिख दिया कि नहीं ये वाला प्रश्न अभी हमको करना है और लिख के तब तक आगे वाला का प्रश्न करने लगे। उसमें क्या होता है कि जो कापी चेक करने वाला होता है वो बहुत गंदी नज़र से कापी चेक करेगा, उसको ऐसा लगा कि ये वाला नहीं आया फिर आगे चला गया, तो उसके माइंड में अलग अलग तरीके के विचार आएँगे और आपका नंबर पर भी बुरा असर पड़ेगा। इसलिए आप ध्यान दीजिएगा, बीच में मत छोड़िएगा कहीं भी जो प्रश्न अभी सोचने के लिए टाइम हो या फिर बाद में करोगे उसके लिए, तो क्या करिएगा कि आप वहाँ पे बंद कर दीजिए उस क्वेश्चन को, जो आ रहा है पहले उसको अटेम्प्ट कीजिए, उसके बाद आगे वाला उसको ले आके लास्ट में करिए। उसके बाद सात नंबर है, प्रश्न को लिख कर ना छोड़ें। मतलब थोड़ा सा प्रश्न लिख लिए, ये वाले का आंसर करना है अभी, तब तक लिख के उसको छोड़ दिए, तब तक आगे बढ़ गए। ये भी गलती आपको कॉपी में नहीं करनी है, इतना आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि जो दस और बारह होता है UP BOARD का, ये ग्रेजुएशन से भी ख़तरनाक होता है और इसको पास करना बहुत क्या होता है, मुश्किल होता है। अब आ जाओ आगे आठ नंबर पे, हर प्रश्न का निष्कर्ष लिखें, मतलब जो भी प्रश्न का आंसर लिखें उसको अच्छे तरीके से लिखें और लास्ट में बताएँ इसमें क्या क्या किए हैं, क्या इसका, इसमें क्या हुआ है, इसका क्या होता है। जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करेगा उसका ध्यान बहुत बेहतरीन तरीके से आपके प्रश्न पे जाता है और वो आपको अच्छे नंबर से, मतलब आपको समझ लीजिए कि फुल्ली मार्क्स देगा उस पर। अगर आ, सबसे बड़ी चीज़ एक और केयर कीजिएगा, अगर कोई फिगर बनाने वाला होगा तो उसमें आप ज़रूर से ज़रूर डायग्राम बनाइएगा। डायग्राम बना के उसके बाद उसके बारे में जो भी डिस्कस करना उसको लिखिएगा। इस तरीके से आपको बहुत अच्छा नंबर मिलेगा। ये चीज़ें आप ख्याल कर लीजिए। और आपका अभी भी एग्ज़ाम भी स्टार्ट होने वाला है चौबीस तारीख से, तो इसीलिए आप प्रिपेयर में लग जाइए और सभी चीज़ों को छोड़िए और बस अपने कापी और किताब को लेकर बैठ जाइए। और इंग्लिश के लिए मैं बता दूँ, अभी बहुत से स्टूडेंट्स UP BOARD के ऐसे हैं कि जिनकी इंग्लिश की राइटिंग अच्छी नहीं है, तो आप पेन को सीधा पकड़ के लिखें इस तरीके से। अगर आप लिखने का प्रैक्टिस करें, अभी आपके पास टाइमिंग है, आज पंद्रह तारीख है और समझ लीजिए आपके पास मुश्किल से बस कुछ ही दिन बचे हैं, आठ दिन के समथिंग में। आठ दिन के बाद आप नौवें दिन बैठ जाएंगे अपने एग्ज़ाम में और आपको कोई भी इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं मेरा एग्ज़ाम सेंटर गवर्नमेंट में है या प्राइवेट में, कहीं कुछ नहीं होने वाला है। स्टूडेंट्स, इस चीज़ को आप बहुत डीपली तरीके से सोचिएगा और बस आपको बस एक चीज़ सोच के चलना है कि चाहे जहाँ भी सेंटर है उससे हमको कोई मतलब नहीं है, लिखना तो हर जगह है, कापी वही है, सब कुछ वही रहता है। बस लोगों के दिमाग में एक थिंकिंग आ जाती है मेरा सरकारी में है तो उसका प्राइवेट में, ऐसा कुछ मायने नहीं रखता। आपको बस अच्छा नंबर लाना है चाहे जहाँ रहे, बस ये सोच के चलिएगा।
बाकी मैं आपको जो भी दिक्कत वगैरह आएंगी तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिएगा, मैं आपका हेल्प कर दूंगा। और कुछ नंबर वगैरह भी लॉन्च किए गए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, जैसे कुछ उसके स्पेशलिस्ट हैं कुछ सब्जेक्ट्स के, अगर आपको लगाते समय या कुछ भी प्रॉब्लम्स होती है तो उसको वो आप कॉल करेंगे तो वो आपका निष्कर्ष बताएंगे। तो अगर वो नंबर चाहिए तो वो नंबर भी हम आपको कमेंट बॉक्स में सेंड कर देंगे, उससे वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं है। आपको नंबर जब चाहिएगा तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करिएगा, मैं सेंड कर दूँगा। बस ये चीज़ को आप केयर रखिए, केयर करिएगा। और जो प्रश्न नहीं आता है और आपको कुछ और आता है, प्रश्न में कुछ और आ गया है, तो वहाँ पे भी आप अपने तरीके से उसको हैंडल कर लीजिएगा, लेकिन छोड़ के नहीं आना है। बस इतना जान लीजिएगा, छोड़ के आएंगे तो आपके मन में एक डाउट बना रहेगा पूरे एग्ज़ाम के रिजल्ट आने तक कि मेरा छूट गया था, छूट गया था। भले ही आप बाहर निकल के सेंटर के बाहर बहुत स्टूडेंट्स आपस में डिस्कस करते रहते हैं, तो चेहरे से भी लग जाता है कि किसका कैसा पेपर हुआ है। तो इसीलिए आप ये वाली मिस्टेक मत करिएगा, क्योंकि मन में एक संतुष्टि बनी रहती है जब पूरा प्रश्न स्टूडेंट्स अटेम्प्ट कर लोगे तो अंदर से एक खुशी रहती है कि चलो पूरा किए हैं ना प्रश्न, भले उसका रिजल्ट चाहे जैसा है, बस राइटिंग अच्छी बना के लिखनी है और ये जो भी आठ रूल्स यहाँ पे लिखे हैं इसको फॉलो करना है। उसके अलावा अभी फ़िलहाल में जो पुरानी चीज़ें या पुरानी क्वेश्चन आंसर पढ़े हैं उसी को आप रिवीजन करिए, कोई नया टॉपिक्स पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर नया पढ़ेंगे तो जो पुराना वाला है वो भी माइंड से चला जाता है, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी एग्ज़ाम दे चुके हैं तो इसका एक्सपीरियंस हो चुका है और बोर्ड में कापी कैसे चेक होती है ये भी नॉलेज है। तो इसीलिए मैं वीडियो बनाना चाहा कि आप लोगों को एक हेल्प हो जाए और इसी वीडियो को, को अपने और भी स्टूडेंट्स जो भी है जिसको नॉलेज नहीं हो उसको शेयर करिएगा। और जो इंटर के स्टूडेंट हैं उनको तो एक एक्सपीरियंस हो गया होगा कि वो कि क्योंकि वो ऑलरेडी कक्षा 10 में बैठ चुके हैं एग्ज़ाम में। और जो क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं उनको थोड़ा सा दिक्कत होगा क्योंकि अभी वो फर्स्ट टाइम बैठने जा रहे हैं एग्ज़ाम में। तो जो क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं वो लोग थोड़ा स्पेशली तरीके से इसको फॉलो करिएगा। और जो बारह के स्टूडेंट हैं उनको तो मालूम हो चुका होगा कि नहीं मैंने किस तरीके से किया था तो मेरा नंबर कितना आया था। बस यही मैं बताने के लिए वीडियो पे आया हूँ। तो थैंक यू सो मच मेरा चैनल देखने के लिए, धन्यवाद। ऐसे ही आप सब्सक्राइब करके लोगों को शेयर करते रहिए। आपके हेल्प के थ्रू मैं आपको काफ़ी वीडियो प्रोवाइड करूँगा। थैंक यू सो मच. आपको परसेंटेज लाना भी बहुत ज़रूरी है एग्ज़ाम में, बिना परसेंटेज के ऐसे ऐसे फॉर्म आते रहते हैं कि उसको आप फिलअप नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को आप केयर करिएगा। धन्यवाद।